हुआ है। अकेले बुन रही हैं आप? अकेले?
ना ये पाँच गो ही।
पांच? अच्छा, अभी फिलहाल आप अकेले हैं ना? हाँ हाँ, देख लो अकेले बुन रही है मोरी ना, काफी मस्त दूर दूर तक गाइस मतलब मोरी बुना चुका हुआ है, दूर दूर तक देखो। और फिर कहीं कहीं तो भी बुना रहा है ना, तो वो बुनाने वाला काफी। सो ये देखो गाइस, ये सगवान का पेड़ है। अपन लोग यहाँ पे ही वीडियो बनाने के लिए आते हैं। ज़्यादातर वीडियो ना अपन लोग जो भी ब्लॉग्स को बनाए ना गांव में, वो यहाँ पे ही आके अपन लोग वीडियो बनाए। तो ये सो हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बढ़िया होगे, मस्त होगे, स्वस्थ होगे और हमारे वीडियो देख रहे होगे। सो गाइज, अभी का टाइम ना काफ़ी मस्त टाइम चल रहा है, बारिश भी काफ़ी मस्त वाली हो रही है, थोड़ी थोड़ी हो रही है। पहले बारिश नहीं हो रही थी बट अभी सही हो रही है गाइज। तो बारिश का मौसम में कौन सा फसल होता है ये तो आपको पता ही होगा गाइज। तो अभी आप लोग को ना वो वाली फसल दिखाने वाले हैं, क्योंकि अभी का टाइम में ना काफ़ी ज़्यादा खेत में उसको क्या बोलते हैं ना, इंग्लिश से प्लग बोलते हैं ना, मे बी जोताना बोलते हैं हम लोग हिंदी में, तो वही हो रहा है। और फिर धान काफ़ी ज़्यादा रोपा रहा है गाइस। तो आप लोग को ना डायरेक्ट खेत में चलते हैं और सारा कुछ दिखाते हैं, क्योंकि वीडियो को ना फटाक से स्टार्ट करनी है और फिर आप लोगों को उस फटाक से सारा कुछ दिखानी है गाइस, सारा कुछ मतलब कैसे क्या होता है ना, धान पहले कैसे क्या होता है, फिर सारा प्रोसेस। तो चलो गाइस, मैं आपको फील्ड में जाता हूँ, सारा कुछ खेत में दिखाता हूँ और फिर लास्ट में मिलता हूँ गाइस। सो गाइस, ये देखो, ये अपना गांव का नज़ारा है, अभी का नज़ारा है गाइस। अभी का जो सीजन चल रहा है ना, ये सीजन में ना गांव पूरा हरा भरा होता है। लाइक देख सकते हो कितना मस्त वाला हरा हरा। और फिर ये क्या चाहिए आप लोग कमेंट करके बताओ, अगर नहीं पता ना तो मैं आपको बता दूंगा। ये मोरी है, इसको सबसे पहले ना कोई एक खेत लिया जाता है, छोटा मोटा खेत, उसे बहुत सारा धान को एक साथ डाल दिया जाता है। वो फिर इतना बड़ा बड़ा जितना दिख रहा है ना, इतना बड़ा बड़ा हो जाता है। उसके बाद उसको ना सारे लोग पानी डाल के उसको निकालते हैं, बंडल बंडल पैक करते हैं। और फिर कोई बड़ा सा खेत, लाइक देख सकते हो कितना बड़ा सा खेत है गाइज, इतना बड़ा खेत को ट्रैक्टर या फिर कुछ के द्वारा जोता जाता है, उसे पानी डाला जाता है, काफ़ी कादा किया जाता है गाइज, मड किया जाता है काफ़ी ज़्यादा। उसके बाद एक उठाओ और फिर एक डालो, एक उठाओ और फिर एक डालो, ऐसे किया जाता है। फिर ये लोग धान मतलब हो जाता है, मोरी इसको बोलते हैं, मोरी बुना जाता है। और जिस टाइम धान से ऐसा बड़ा किया जाता है ना, उसको बोलते हैं धान को मोरी के रूप में मतलब बदलने का तरीका। बट मेरे को उतना कंफर्म कुछ पता नहीं है, बट वही होता है। और फिर ये प्रोसेस मतलब इसको बुनने का प्रोसेस को बोलते हैं मोरी बुनना। तो ये प्रोसेस है गाइज। और फिर ये नज़ारा देखो ना, काफ़ी मस्त, दूर दूर तक गाइज मतलब मोरी बुना चुका हुआ है, दूर दूर तक देखो।
और फिर कहीं कहीं तो भी बुना रहा है ना, तो वो बुनाने वाला काफ़ी दूर में, यहाँ से देख सकते हो उधर ना, उधर मोरी भी बुना रहा है, तो काफ़ी दूर है, मेरे को काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस तय करना पड़ेगा। तो अभी तो
तो ये देखो गाइस, ये सगवान का पेड़ है। अपन लोग यहाँ पे ही वीडियो बनाने के लिए आते हैं। ज़्यादातर वीडियो ना अपन लोग जो भी ब्लॉग्स बनाए ना गांव में, वो यहाँ पे ही आके अपन लोग वीडियो बनाए। तो ये सगवान का पेड़ है, मतलब बारिश का मौसम है ना तो देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त सीन लगता है। और फिर इसको देखो ना, अगर सिनेमेटिक शॉट से देखोगे ना तो और भी काफ़ी धांसू लगेगा। और फिर ये अभिषेक है, ये वीडियो शूट कर रहा है आज का वीडियो, तो इसके लिए thank you भाई। हाई कर दे अभिषेक, अच्छे से हाई बोल दे भाई। <laughs> ये लो हाई कर। सो गाइस देखो कुछ इस प्रकार खेत होता है, पहले इसको सारा जुता गया, उसके बाद इसे पानी वानी डाल दिया। इस पर अभी पाँव डालोगे ना तो तुम्हारा पाँव कम से कम तो घुटना तक अंदर चला जाएगा, क्योंकि अभी इसमें मोरी बुनाने वाला लाइक उधर से कबाड़ के लाएंगे और फिर इसमें बुनेंगे। लाइक आज नहीं, आज खेत जुताया, पानी इसमें डल गया और उसके बाद इसमें कल एक पेड़ उठाओ एक पेड़ डालो, ऐसे करके ना जो भी होता है ना ऐसे ही डाला जाता है। और फिर डालने के बाद कुछ इस प्रकार तैयार होता है गाइस, ये देखो ऐसा हो जाता है डालने के बाद। तो ये मोरी बुनाता है, पहले ऐसा खेत में होता है, उसके बाद ये मोरी बुनाता है गाइज। और फिर कैसे कहाँ से धान रोप के निकाल के लाते हैं ना, वो भी हम आपको अभी इस वीडियो में दिखाते हैं गाइज। देखो ये है धान, इसमें पहले छोटा सा खेत बोले थे ना, एक छोटा सा खेत होता है, उसमें उसको पहले थोड़ा सा पानी वानी दे के गीला करके इसमें धान डाल दिया जाता है। और फिर ऐसे होता है गाइज, ये धान है, इसको फिर सारे लोग कबाड़ेंगे, इसको पानी में रखेंगे, ये कुछ देर पानी में रखते हैं, फिर पता नहीं कितना रखते हैं पानी में। उसके बाद वो खेत दिखाते हैं ना आपको, वो देखो वो खेत, उसमें बुनते हैं। और फिर जो बुनने के बाद जो रिजल्ट आता है ना गाइज, कुछ ऐसा रिजल्ट आता है, लाइक ऐसा ऐसा हो जाता है। ये तो फिलहाल उतना अच्छा भी नहीं, बट इसमें देखो, इसमें काई टाइप का कुछ लग रहा है ना, ये अगर ऐसा हो गया ना तो मान लो धान एकदम परफेक्ट तैयार होगा।
भाई ये देखो ये ऐसे धान होता है गाइज, मतलब ऐसे पहले डालना पड़ता है, उसके बाद इसको निकाल के खेत में डालना पड़ता है। भाई कितना ज़्यादा ये होता है ना, इसको करने में कितना मेहनत लगता है ना, अगर सोच नहीं सकते हो। उसके बाद इसको निकालो, फिर उसको इसमें बुनने में ना इतना ज़्यादा टाइम लगता है ना गाइस, इतना मेहनत लगता है ना, हमेशा झुक के रहो, निहुर के रहो, और फिर उसके बाद एक एक पेड़ डालो, मतलब समझ जाओ गाइस कितना पेड़ होगा इसमें। तो एक एक पेड़ डालना मतलब कितना ही मेहनत वाला काम है, ये तो आप लोग समझ ही सकते हो भाई। मतलब देख लो ऐसा हो जाता है फिर। और फिर ऐसा खेत में देखो, खेत में कुछ भी नहीं है, सिर्फ पानी है और इसको जोता हुआ खेत है, इसमें डालना मतलब कितना मेहनत वाला काम है, सोच ही सकते हो ना।
तो भाई ये देखो,
कुछ इस प्रकार मोरी बुनाता है, देखो अभी वो आंटी बोल रही है ना मोरी को, ये देखो कितना मेहनत वाला काम है, कितना मेहनत वाला काम है, देख लो भाई, बहुत मेहनत लगता है, अकेले पूरा बुनना है, सोच लो। ये देखो बोले थे ना पहले पानी वानी में डाला जाता है, ये देखो खेत में लाके ऐसे ही फेंक दिए और फिर इसी को सारे लोग बुनेंगे, जैसे कि वो भी अकेले दादी बुन रही है। एक एक पेड़ देखो, एक पेड़ निकाल रहा है, एक पेड़ डाल रहा है। भाई सही है यार, मतलब काफ़ी मेहनत वाला, इतना बड़ा खेत में अकेले बुनना, मतलब सोच लो यार कितना मेहनत लगता है इतना बड़ा खेत में। अभी उतना सा हुआ है। अकेले बुन रही हैं आप? अकेले?
पाँच। अच्छा अभी फिलहाल आप अकेले हैं ना? हाँ हाँ देख लो अकेले बुन रही है मोरी। मतलब बहुत बड़ा खेत है यार, ऐसे ही मतलब बुन बुनने में ना काफ़ी ज़्यादा,
घसिया ले सब फहरा गेलै।
हाँ बहुत ज़्यादा मेहनत भी तो लगता है ना बुनने में। तो एक एक पेड़ को बुनना मतलब समझ लो यार पूरा दिन चला जाएगा इसमें। और अभी तो फिलहाल अकेली हैं, पांच लोग बुनने वाले हैं, लेकिन बस एक ही है अभी अकेले बो रहे हैं। तो देखो कितना टाइम लगता है, मेरे से ख्याल से कल तक होगा कंप्लीट। चलो कोई ना, बस ऐसे ही मेहनत करो। तो देख लिए गाइज ये धान को डालने का प्रोसेस है सारा कुछ।
सो फाइनली गाइज आप लोगों को सारा कुछ दिखा दिए, सारा कुछ प्रोसेस। लाइक पहले धान को बोया जाता है एक खेत में, उसके बाद वो मोरी का रूप में बहुत बड़ा बड़ा होता है, लाइक एक बीता के आसपास बोल सकते हैं इतना बड़ा होता है। फिर उसको वहां से निकालने के बाद कुछ टाइम रखा जाता है, फिर पानी में डाल के रखा जाता है। मेरे को उतना सारा कुछ नहीं पता, बट कुछ टाइम रखने के बाद ना पहले एक खाली सा खेत होता है ना, उसको जोता जाता है, फिर उसे पानी डाला जाता है, उसमें कादा किया जाता है, बहुत ज़्यादा मड किया जाता है गाइज। फिर उसमें एक एक उठा के डालना पड़ता है। तो ये सारा प्रोसेस मैंने आपको दिखा दिया। एक दादी भी थी, आंटी भी थी, वो भी उसमें बो रही थी गाइज, जिसको बोलते हैं ना, आ, पता नहीं उसको क्या बोलते हैं, मेरे को पता नहीं। तो वो कर रहे थे वो भी, तो उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा था अकेले, बट उसमें पांच जन थे गाइज टोटल, बट वो अभी अकेले कर रहे थे क्योंकि सारे लोग खाने के लिए गए थे। तो मैं भी शायद आज शाम तक कंप्लीट हो जाए उनका भी। तो चलो कोई ना, आपको तो सारा कुछ दिखा दिया गाइज। तो आप लोग कमेंट करके बताना गाइज ये वीडियो स्पेशली आप लोग को कैसी लगी, क्योंकि ये गांव की स्पेशल वाली वीडियो थी गाइज, क्योंकि खेती करते हुए ना वीडियो दिखाना काफ़ी ज़्यादा समझ सकते हो क्या होता है। तो आप लोगों को खेती वाला वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके बताना। अगर थोड़ी सी भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक करना, चैनल पे जो भी नए बंदे आ रहे हैं ना उनको सब्सक्राइब कर देना भाई प्लीज़ यार। और जितना हो सके ना उतना वीडियो को शेयर करना गाइज, क्योंकि इससे अपने को ना मोटिवेट मिलती है, और लाइक करने पे तो और भी ज़्यादा मोटिवेट मिलती है गाइज कि नेक्स्ट वीडियो बनाएं। और फिर कमेंट भी करना गाइज, पॉजिटिव वाली कमेंट। सो सोच रहे अपन लोग वीडियो को यहाँ पे एंड करें, क्योंकि वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है। सो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye, good bye, take care. अपना ख्याल रखना, अपने मम्मी पापा का ख्याल रखना, और ऐसे हमारी वीडियो देखते रहना। सो बाय बाय गाइज। और फिर मैं सोच रहा हूँ ना कि अभी अपन लोग एक सुभाष पार्क वाली वीडियो लाएं, क्योंकि सुभाष पार्क में भी बहुत कुछ नया नया बना है। पहले में थोड़ा मतलब पहले ना कुछ प्रॉब्लम थी उसमें, लाइक टूटा फूटा था, मतलब बन रहा था, बट अभी बहुत कुछ बन चुकी है और फिर तालाब भी अभी बनने वाली है। तो मैं सोच रहा हूँ लाऊं, तो आप लोग कमेंट करके बताना वीडियो लाऊं या फिर नहीं लाऊं।